Well well, तो जैसे कि आप सबको पता था कि पिछले एपिसोड में हम लोग एक मेज में फंस चुके थे और बाहर निकलने का भी हमें कोई रास्ता नहीं मिला। और मेरा साथ देने के लिए मेरे पास बस एक कुत्ता था और मैंने कुछ स्टोन्स के हथियार बनाए थे ताकि मैं यहाँ पे सर्वाइव कर पाऊँ। और पिछले एपिसोड में मैंने पूरी कोशिश की थी मेज को पार करनी थी पर वहाँ पे एक मॉन्स्टर आ गया जिसके साथ मैं लड़ाई हुआ पर मैंने उसे हरा दिया। और मैंने आप लोग को कहा था कि आप लोग मुझे कमेंट में कोई आइडिया बताओ जिससे मैं मेज को पार कर सकता हूँ। और ये बंदे ने मुझे एक बहुत ही सही आइडिया दिया कमेंट में कि मैं दीवार फाड़ने की कोशिश क्यों नहीं करता। अभी आप सब जैसा कि देख सकते हो मैं इस जगह के सबसे ऊंचाई वाले पेड़ पे खड़ा हूँ। उसी तरह अगर मैं दीवार के ऊपर चढ़ गया तो मुझे मैच के बारे में पता चल जाए कि ये मैच कहाँ पे खत्म हो रहा है। और आप लोग को पता है इस पेड़ के ऊपर आने का एक रास्ता भी है। लिटरली जो बंदा यहाँ पे पहले रहता होगा ना उसी ने बनाया होगा ताकि वो पेड़ के ऊपर आके यहाँ का पूरा व्यू ले सके। और आप लोग को एक और बात बताता हूँ, यहाँ पे ना पेड़ के अंदर जाने के एक सीक्रेट रास्ता भी है। यहाँ से देखो, अबे एक मिनट, तू कौन है बे? अबे अबे पागल है क्या? अबे ऊपर कहाँ उड़ा रहा है? अबे भागो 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 भाई, कौन है ये? अबे इतना तेज हवा मार रहा है, मैं हवा में उड़ रहा हूँ। अबे अबे भाग जा यहाँ से, कौन है तू? अबे कैसा बंदा है भाई यार, मार भी नहीं रही तो इतना तेज हवा फेंक रहा है, मैं सांस भी नहीं ले पा रहा। अबे भाग भाई यहाँ से, मेरा घर है, तू कहाँ पे आ गया यहाँ पे? वो बंदा मर चुका है और साथ में हमें कुछ एमरेल्ड और पता नहीं क्या अजीब सा चीज देखे गया। ओके वो सब छोड़ो, आप लोग जो जगह देख रहे हो यहाँ पे हम लोग रह भी सकते हैं। और पता है आप लोग किस, किसने बनाया? मैंने नहीं बनाया और ना उस बंदे ने। इसे बनाने वाला वो बंदा है जो यहाँ पे सबसे पहले रहता था। मुझे तो लगता है कि यार मुझसे भी पहले ना यहाँ पे कोई बंदा रहता होगा जिसने इसे बनाया होगा। और मेरे ख्याल से ये घर को भी ना उस बंदे ने पूरा बनाया होगा। पर जिस तरीके से यहाँ पे मॉन्स्टर आते हैं ना, कोई बड़ा सा मॉन्स्टर आया होगा जिसने मार के इस घर को तोड़ दिया होगा और उससे बचने के लिए बंदे ने पेड़ के ऊपर घर बनाया और वहाँ पे छुप के रहने लगा। ओके तो मैं दीवार के ऊपर चढ़ने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ और ये जो यहाँ पे दीवार पे ग्रीन ग्रीन लगा है इसकी मदद से मैं दीवार पे बड़े आराम से चढ़ पा रहा हूँ। अब पता नहीं यार ऊपर का नजारा कैसा होगा या फिर ये मेज कितना बड़ा हो सकता है, मुझे कुछ अंदाजा नहीं। बट एक प्रॉब्लम आ गई है। अब प्रॉब्लम ये है कि ये जो ग्रीन ग्रीन है ये यहाँ तक खत्म हो गया, ये ऊपर और नहीं जा रहा है तो यार मैं ऊपर नहीं चढ़ सकता। अब हमें हार मान के नीचे ही उतरना पड़ेगा। अब देखो सब लोग वक्त के साथ ना यहाँ पे अलग अलग मॉन्स्टर आते रहते हैं। अब डेमो तो आप लोग ने देख ही लिया होगा कि वो ट्री हाउस में किस तरीके से वो हवा वाला मॉन्स्टर आ गया। अब उस सबसे ना फाइट करने के लिए मेरे पास कोई अच्छा सा हथियार भी नहीं है। अब हमारा पहला काम है कि एक अच्छा सा हथियार बनाना, उसके लिए हम लोग माइनिंग पे जाएंगे। आयरन डायमंड जो भी मिलेगा मैं सब कुछ माइन करके ले आऊंगा। वैसे घर में इतना कुछ काम का चीज नहीं है, फिर भी मैं क्राफ्टिंग टेबल और फर्नेस को अपने साथ ले लेता हूँ, शायद वहाँ पे बनाने या पकाने में काम आ जाए। वैसे चेस्ट में कुछ काम की चीज तो नहीं है, पर मेरे पास जितना भी कबाड़ है वो सब मैं चेस्ट में रख देता हूँ। वैसे एक बात बताऊँ, मैं माइनिंग के लिए निकल तो गया पर मुझे बिल्कुल भी पता नहीं कि यहाँ पे कोई मुझे टनल मिलेगा भी कि नहीं, क्योंकि आज तक तो यार मैंने यहाँ पे एक भी टनल नहीं देखा। मैं कल इतना माइनिंग किया, बट नहीं वेट मुझे टनल मिल गया। अ, पर आप लोगों के अंदर से कुछ आवाजें नहीं आ रही किसी मॉन्स्टर या फिर किसी जॉम्बी की? एक बार ध्यान से देखते। और वेट भाई वहाँ पे जॉम्बी है, अब क्या करे, अंदर कैसे जाऊं मैं? ओके बट मैं अंदर जा सकता हूँ क्योंकि वो जॉम्बी जल रहा है, मतलब वो जल के खत्म हो जाएगा और जाके हम लोग फटाफट माइनिंग कर लेंगे। और आजू बाजू से भी यार कहीं से आवाज आ रही है किसी और मॉब की, नहीं यार यही मॉब है जो दो तरीके की आवाज निकाले भागे पे। ओके तो हम लोग ने वो भिखारी को मार दिया और एमराल्ड को अंदर रख लेते ताकि मैं जो भी माइन करूँ मुझे पता चले कि मैं कितना माइन करूँ। वैसे यहाँ पे काफी सारे कोल है तो फटाफट माइन करते हैं।
ओके तो मैंने बहुत सारे टॉर्चेस बना लिए कोल से, फटाफट अपने क्राफ्टिंग टेबल को माइन करते और फिर आगे बढ़ते। वैसे मैं यहाँ पे पहले देख लेता हो सकती है यहाँ पे और भी कुछ। ओ वेट, मुझे आयरन मिल गया भाई, मैंने पहले क्यों नहीं देखा? ओके तो मैंने टोटली आठ आयरन माइन कर लिए, अब आगे बढ़ते। वैसे यहाँ पे पहले से टॉर्च लगा है, हो सकता है जो बंदा यहाँ पे पहले रहता होगा वो यहाँ पे कभी माइन करने आया होगा, उसने टॉर्च लगा होगा। बट एक मिनट, अगर वो यहाँ पे माइन करने आया तो उसने आयरन क्यों छोड़ा? भैया कुछ भी हो सकता है, मुझे नहीं पता। मैं बस चुपचाप अपने माइनिंग पे ध्यान देता हूँ, वैसे अपना ही फायदा है, टॉर्च लगाए तो। वेट, यहाँ पे मुझे आयरन मिल गया है, काफी अच्छा है, आयरन बड़े आराम से मिल जा रहा है टनल में। ओके गाइस, तो अभी तक तो है माहौल बिल्कुल सही चल रहा है। मुझे यहाँ पे ज़्यादा कोई ज़ॉम्बी नहीं दिखा और मुझे ना थोड़ा ऊपर भी ध्यान देते रहना चाहिए, टॉर्च लगा लगा के आगे बढ़ते हो सकता है कि हमें ऊपर भी कुछ आयरन मिल जाए। ओके तो संभल संभल के आगे बढ़ते, वाह आयरन। टनल पे कुछ ज़्यादा ध्यान देने की वजह से मुझे ऊपर के साथ नीचे भी आयरन मिल गए, काफ़ी ज़्यादा सही हुआ। अभी मेरे पास टोटल 21 आयरन हो चुके हैं और मुझे फुल बॉडी आर्मर बनाने के लिए 24 आयरन चाहिए। वैसे यहाँ पे कुछ कोल है बट ये सब मैं बाद में माइन करूँगा, पहले मुझे आयरन चाहिए। वेल तो आयरन के साथ मैंने सारे कोल भी माइन कर लिए। अब हमें धीरे धीरे आगे बढ़ना चाहिए यार, काफ़ी ज़्यादा अंधेरा आगे। और वो हमें आयरन मिल गए तो नहीं फटाफट माइन कर लेते हैं। पूरे केव में मुझे अभी तक बस एक ही ज़ॉम्बी मिला, पर आयरन की बारिश हुए जा रही है हमारे ऊपर। गाइस अभी तक तो सब कुछ ठीक चल रहा है, पर आगे जाना ना मुझे काफ़ी ज़्यादा डरावना लग रहा है, क्योंकि एक बार माहौल तो देखो, मुझे यहाँ से कुछ मॉब्स की आवाज़ भी आ रही है, फिर भी अगर ट्राई करते नहीं नहीं हाँ मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ भाई, कौन बंदा है, तीर चला रहा है मेरे ऊपर। एक बार ध्यान से जरा तीर को तो देखो यार, सच में अगर मुझे लगता ना पक्का मेरा आधा हेल्थ तो खत्म ही हो जाता भाई। मैं भाग रहा हूँ ऊपर। पहले ना अपना एक काम करते, यहाँ पे मैं अपना क्राफ्टिंग टेबल लगाता हूँ, साथ में फर्नेस भी, और मेरे जितने भी आयरन है ना मैं सब पिघलाने के लिए डाल देता हूँ। पहले मैं अपने आयरन के सारे हथियार बनाऊंगा और साथ में आर्मर सब पहन के मैं आगे जाऊंगा भाई। हो सकता है आगे काफी सारे मॉब और मुझे मार के खत्म कर दे। अच्छा आयरन मेल्ट होने में तो अभी काफी टाइम है, तो टाइम वेस्ट करने से अच्छा मैं कुछ स्टोन कलेक्ट कर ले तो मुझे आगे काम भी आएंगे। मैंने आयरन के टूल्स और हथियार सब कुछ बना लिए, बट मैं यार यहाँ पे फंस चुका हूँ। अब मैं यहाँ पे कैसे फंसा वो सब मैं आप लोग को बाद में बताऊंगा। पहले मैं यहाँ पे जितने भी आयरन और कोल सब कुछ कलेक्ट कर लेता हूँ। आयरन के लालच से मैं भाग के अंदर आ गया और ज़ॉम्बी ने मेरा मार मार के कीमा बना दिया, उस वजह से मुझे वॉल खड़ा करना पड़ा। ओके तो यहाँ से भागते बट यार भाई कितने सारे मॉब है यहाँ पे। अबे भाई मैं जा रहा हूँ, मारो मत मारो मत, अबे भागो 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 यार, जल्दी भागो, वरना ये सब मार के यार मेरे को खत्म कर दे यहाँ पे। अबे भागो। फाइनली अपनी जान बचाते हुए मैं बाहर तो आ चुका हूँ, बट यार ये बंदे को देखो, मतलब इधर भी आ रहा है, अबे एक और आ रहा है, अबे जल्दी मारो जल्दी मारो। अबे भाई ये लो मेरा हेल्थ ही खत्म कर देंगे मार मार के। अबे भाई भाग भाग। ओ भाई मस्त आइडिया है, मैं ऊपर जाऊंगा और नीचे आके इनको बड़े आराम से मारेंगे। अरे ले ये तो खुद ही जल गया। अबे एक और आ गया, मारो मारो। अबे भाई यार कितने सारे बंदे आ रहे हैं यहाँ पे। अबे अच्छा तो ये ऊपर नहीं चढ़ सकता, अच्छा भाई मतलब ये लोग ऊपर नहीं चढ़ सकते। मेरे ख्याल से सब लोग चले गए, अब कोई नहीं आएगा। आप सब सोच रहे हो कि सब कुछ लूट लेने के बाद मैं दोबारा अंदर क्यों जा रहा हूँ, क्योंकि यार अंदर मेरा क्राफ्टिंग टेबल और फर्नेस और मेरे फर्नेस में कुछ आयरन है जो मुझे चाहिए। भाई वैसे माहौल तो साफ लग रहा है, लग रहा है सारे ज़ॉम्बी भाग चुके हैं, तो एक बार देखते साथ मैं अंदर जा सकता हूँ। अबे नहीं यार, हाँ भाई भाई मैं जा रहा हूँ जा रहा हूँ जा रहा हूँ जा रहा हूँ।
भाई लोग फाइनली मैं टनल से बाहर आ चुका हूँ और मैंने अपने कुछ आयरन मेल्ट होने के लिए डाल दिए, जो भी ब्लॉक के फॉर्म में थे वो सब मेल्ट हो जाएँगे। उसके बाद मैं यहाँ से घर पे चला जाऊँगा और आते हुए रास्ते में मैंने कुछ टॉर्चेस भी तोड़ लिया था। ओके भैया हमारे सारे आयरन मेल्ट हो चुके तो फटाफट अपने आयरन और साथ में कोल को भी ले लेते हैं और फिर चलते घर पे। ओके तो फाइनली घर पे चलती हो भाई ये कौन है? अबे भाई यार कैसे कैसे लोग आ जा रहे हैं यहाँ पे? अबे अरे हाँ मैं जा रहा हूँ जा रहा हूँ। भाई कितना बड़ा ये अगर ये गुस्सा मारेगा तो ये मर जाऊँगा। अबे एक तो पहले मेरे घर में जान नहीं है, उसमें भी ये भाई हथौड़ा चलाया जा रहा है। मैं क्या सोच रहा हूँ, एक बार इस बंदे से बात करके देखते साथ ही हमारा घर छोड़ के भाग जाए। और भाई यार सुनना भाई, चले जा रहे हैं, मेरा घर है, अबे तू इसमें नहीं रह पाएगा, अपना साइज़ देख एक मिनट, भाग यहाँ से। अबे नहीं नहीं हाँ मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ भाई यार, बड़ा डेंजर बंदा है ये तो। ओके तो गाइस यार एक बार लास्ट ट्राई करके देखते हैं, भाई यार भाग जा। अरे हाँ नहीं नहीं मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ। चेस्ट में जरा ज़रूरी, हाँ मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ, मैं नहीं आऊँगा, मैं नहीं आऊँगा। पहले भैया जॉम्बिस ने टनल से भगाया, अब ये बंदा हमारे घर पे आके बैठ चुका है। अब यार हार मान के मुझे पेड़ वाले घर में ही रहना पड़ेगा। मैं ऊपर कहाँ जा रहा हूँ भाई, मेरा घर तो नीचे है। अब मेरे पास बेड बनाने के लिए फुल कम पड़ रहा है, इसलिए मुझे बकरी की जान लेनी पड़ी। कोई बात नहीं यार, हम लोग सब कुछ करेंगे। ओके गाइस, तो हम लोग पूरा रेडी हो चुके हैं। अब जब तक वो मॉन्स्टर भागता नहीं तब तक हम लोग यार यहीं पे रह गए। मैंने अपना सब कुछ सेट कर दिया। अब एक बार देख के आते साथ तो मॉन्स्टर चला गया हो। वेट, हम लोग यार अपने घर के छत पे भी जा सकते हो, यहाँ पे एक सीक्रेट रास्ता भी है। वैसे भाई यार ये मॉन्स्टर इतना बड़ा है कि मुझे तो नहीं लगता कि ये दरवाजे से आया होगा। ये पक्का ही जो जगह टूटा ना यहाँ से अंदर गलती से गिर गया होगा और ये भी अंदर फंस चुका है। अब यार इसे बाहर कैसे निकालूं? ओके तो यार मैं अपने घर पे आ चुका हूँ। और भाई यार तू फिर आ गया। अबे भाग यार यहाँ से भाई, कैसा ये अजीब सा बंदा है यार, कोई मुझे तो लगता है कोई तूफान का देवता है यार, तभी इतना हवा फेंके जा रहा है हमारे ऊपर। अबे बस कर, नहीं तो बहुत पिटेगा तू भाई यार, भाग जा यहाँ से। यार यार मुझे तो लगता है कि अब मुझे इसी बंदे के साथ यहाँ पे रहना पड़ेगा। चलेगा यार, कर लेंगे जो करना पड़ेगा कर लेंगे, बस कैसे भी करके हमें इस MEZE से बाहर भागना है। अबे भाई यार तू जरा शांति से बैठ। गाइस आप लोग यार मुझे कमेंट में बताओ कि मुझे आगे क्या करना चाहिए और नेक्स्ट एपिसोड का वेट करो, हो सकता है कि नेक्स्ट एपिसोड कुछ ज़्यादा डेंजर हो। अब यार तू भाई जरा शांत बैठ। हाँ भाई मैं जा रहा हूँ, मैं ऊपर जा रहा हूँ, कम से कम इससे तो शांति मिलेगा। आप लोग भी वीडियो छोड़ के जा सकते हो और हाँ नेक्स्ट एपिसोड देखना बिल्कुल मत भूलना।